जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप जो सपोर्ट और प्यार हमें प्रदान कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया और बहुत बहुत धन्यवाद। मैं बाबा महाकाल से यही दुआ करता हूँ कि वो हमेशा आपको खुश रखें, आनंद रखें, आपकी जितनी सारी परेशानियां उन्हें वो ख़त्म कर दे और आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें। आज हम इस वीडियो में बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे कि भोलेनाथ की कृपा किन लोगों पर होती है, क्या हम पर है या हम पर नहीं है, या है तो वो कौन से संकेत है, या नहीं है तो वो हम क्या करें कि भोलेनाथ की कृपा हमारे ऊपर हो जाए। ये एक बेसिक सा क्वेश्चन है। मुझे कई बार अभी इस विषय को लेकर कमेंट्स मिल रहे हैं। अगर आप भी किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर मुझे बता दें ताकि मैं उनको टॉपिक्स को कवर करता रहूं। तो एक बात, इस वीडियो को शुरू करने से मैं पहले ही आपको निवेदन कर देना चाहता हूं दोस्तों कि अगर आप नए व्यूअर हो और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से आप नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सही और सकारात्मक जानकारी हमेशा हमारे माध्यम से मिलती रहे। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें ताकि मुझे अच्छा लगे और कमेंट्स में भोलेनाथ का जो आपको अच्छा नाम लगे वो आप लिख दीजिएगा। जीवन में कोई तकलीफ या परेशानी तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। अब रही बात, हम टॉपिक पर आते हैं कि भोलेनाथ की कृपा किन लोगों पर होती है। तो सबसे पहली और मुख्य बात जो आपको हमेशा याद रखना चाहिए कि इस संसार में, इस युग में जो भी जन्मा है, चाहे वो एक कण कण क्यों ना हो, वो उस पर ईश्वर की कृपा है, भोलेनाथ की कृपा है। अब यहाँ से पूरी बात को गंभीरता से समझिए कि होता क्या है, हम उस कृपा को कैसे, हम सकारात्मक फायदा क्यों नहीं उठा पाते। ईश्वर हमें अवसर प्रदान करते हैं और कर्म की जो आज़ादी है वो मानव को स्वतः ही दी हुई है, और बस इसी ताने बाने में हम उलझे हुए हैं। ईश्वर ने आपको अवसर दिया कि आपको इस रास्ते पर जाना चाहिए और काम करना चाहिए, लेकिन कर्म की जो हमारी आज़ादी है वो उस रास्ते में नहीं। हमारे पास मोह है, माया है, हमारे पास बहुत सारी, मतलब कर्म करने, हमारा जो सकारात्मक कर्म उसके अलावा हमारे पास सौ ऐसे काम है जहाँ से हमें ध्यान बार बार भटकाने के लिए कोशिश की जाती है, और यही माया और मोह है, और बस इसी द्वंद्व में हर एक व्यक्ति फंसा हुआ है। तो आप इस बात को समझें कि जब भी हमें ईश्वर कोई भी अवसर दे, चाहे आप किसी भी हालात में उस अवसर को भुनाएं, उस पर मेहनत करें, उसको सौ प्रतिशत प्राथमिकता दे। अगर आप उसको सौ प्रतिशत प्राथमिकता देकर उस कर्म को करेंगे, यकीन मानिएगा आने वाले समय में, आज नहीं तो कल, आपको बहुत बड़ी सफलता जरूर मिलेगी। और ये मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ और ये सच बात बता रहा हूँ। होता यह है कि ईश्वर ने हमें अवसर दिया, हमने उसे टाल दिया या हम टालम टोल करते गए। ख्वाहिशें बड़ी जरूर रखें, बिल्कुल बड़ी रखें और रखना भी चाहिए, लक्ष्य जरूर रखें, वो भी रखना चाहिए, लेकिन ईश्वर हमें अवसर देगा। अब उसे पहचाने कैसे? एक प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ से ये खड़ा हो कि भाई हम तो सामान्य व्यक्ति, ईश्वर हम उसे पहचाने कैसे? उसके लिए आपका नजरिया जो है वो बेसिक नजरिया रखें, जो सबसे डाउन टू अर्थ हम जो जमीन के लोग हैं, बिल्कुल वो नजरिया रखें कि ये करने के बाद हमें क्या हासिल होगा। अगर वो प्लस है, खोने के लिए तो हमारे पास कुछ है नहीं, ये सकारात्मक एक कर्म है, इसे करें, इसमें सीखें और हम आगे जाएंगे। उसे ईश्वर का रास्ता या ईश्वर की आज्ञा समझकर उस कर्म को करें और करने के बाद बहुत सब समय थोड़ा व्यतीत होगा, तब आपको पता लगेगा कि ये ईश्वर की हमारे ऊपर कृपा है, भोलेनाथ की कृपा के संकेत हैं जिन्होंने हमें इस रास्ते पर लाया। बस सिर्फ शर्त यह है कि हमें कर्म की आज़ादी दी गई है, कर्म आप कुछ भी कर सकते हैं, यही मेन बात है। इसलिए अच्छे कर्म करें, सकारात्मक कर्म करें और ईश्वर का जप करें। ओम नमः शिवाय।